उत्तर प्रदेश में सात चरण में मतदान होना है और छठे चरण का मतदान अभी खत्म हुआ है, 7वें चरण की तैयारी है और 10 आगामी 10 मार्च को जो उसके परिणाम आने हैं। ऐसे में चुनावी चर्चा के लिए हमारे साथ प्रबुद्ध कुमार जी इस वक्त मौजूद हैं, RLD के वरिष्ठ नेता भी हैं और खास तौर पर इनकी एक अलग पहचान भी है। उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री और बहुजन समाज पार्टी के सुप्रीमो बहन कुमारी मायावती के भांजे भी हैं। इसी पर ज़्यादा जानकारी के लिए बात करेंगे कि अब RLD में कैसे आए और बहुजन समाज पार्टी की राजनीति कहाँ तक इनकी समाप्त रही और कहाँ तक रही, उस पर भी चर्चा करेंगे। जी, बहुत बहुत स्वागत है प्रभु जी, पहले तो आपका।
शुक्रिया, धन्यवाद।
जी, घर में इतनी बड़ी पार्टी होने के बावजूद मुख्यमंत्री भी रही बहन जी, फिर भी आप RLD में आए, क्या रीजन रहा कोई?
देखिए, RLD में आने से पहले हम लोगों ने खुद ने एक पॉलिटिकल पार्टी का गठन किया, भारतीय बहुजन परिवर्तन पार्टी। उसके तहत हम लोगों ने समाज को जगाने का काम किया, लोगों को भागीदारी देने का काम किया, आगे बढ़ाने का काम किया और उसके बाद हम लोगों ने राष्ट्रीय लोकदल को ज्वाइन किया।
राष्ट्रीय लोकदल इस वक्त समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन में है, कितनी सीटें आप चाह रहे हैं कि अब आगे इतनी सीटों पर सरकार बनेगी या फिर प्रयास हो रहा है? पश्चिम में कैसा रहा प्रयास जो अभी चुनाव हुआ है, उसको किस प्रकार देखते हैं?
देखिए, संयुक्त गठबंधन में सबसे बड़ा राजनीतिक दल सहयोगी साथी का और राष्ट्रीय लोकदल के रूप में हमारा गठबंधन है, हमारा दल है और सहारनपुर से लेकर हाथरस तक, सादाबाद तक राष्ट्रीय लोकदल ने अपनी हर सीट पर, चाहे वो मुरादाबाद हो, चाहे वो हापुड़ हो, चाहे गाजियाबाद हो, अपनी हर सीट पर पूरी मजबूती के साथ, पूरी ताकत के साथ चुनाव लड़ा है और संभवतः अपनी जितनी भी सीटें हम लोगों को गठबंधन में मिली है उसमें हम लोग सेंट परसेंट चुनाव जीतने में कामयाब होंगे।
अब आगे की बात करूं, जैसे पश्चिम में यहाँ पर तमाम जो चुनाव पहला चरण जो है पश्चिम पूरा हुआ था, किसान आंदोलन का कितना फर्क पड़ा होगा यहाँ पर सीटों पर, भारतीय जनता पार्टी को क्या हरा पाएंगे?
देखिए, किसान आंदोलन का फ़र्क जब ही नहीं था, किसान आंदोलन का तो फ़र्क तो आज भी दिखाई देता है। आप लोगों ने शायद मीडिया के अंदर, अखबार के अंदर आप लोगों ने भी सुना होगा कि किसान आंदोलन से जुड़े हुए लोगों ने कहा है कि 10 तारीख तक जो ईवीएम मशीनें हैं उनकी रखवाली करनी है। तो आम पब्लिक को तो कहने को कोई आवश्यकता नहीं पड़ती। जो किसान आंदोलन से जुड़े हुए लोग हैं उन्होंने खुद कहा है कि जिनकी निगरानी में, जिनकी सरपरस्ती के अंदर स्ट्रोंग रूम के अंदर मशीनें रखी हुई हैं वही सुरक्षित नहीं है। तो उसके बाद तो फिर कहने के लिए कुछ बचता ही नहीं है।
बात करूं किसान सम्मान निधि की, फिलहाल अभी छः हज़ार रुपये किसान सम्मान निधि में आते हैं और आ, सरकार बनने पर जयंत चौधरी जी ने कहा था कि इसको दुगना कर दिया जाएगा, तो इसे क्या दुगना करने की क्या रणनीति है, कोई चुनावी स्टंट है?
जी देखिए, पहले तो मैं आपको ये बता दूं, जो किसान सम्मान राशि का जो मामला है, मैं भी किसान हूँ, मेरे पास भी एग्रीकल्चर लैंड है और तकरीबन 10-11 साल से मैं जो है हम लोग खेती कर रहे हैं, मेरे पास तो आज तक एक रुपया नहीं आया।
हम लोग जो भी इन्फॉर्मेशन थी वो सब दे चुके हैं शासन को, अभी तक एक रुपया नहीं आया। पता नहीं किसको दिया गया है राज्य सरकार द्वारा, किसको नहीं दिया गया है, कि वहाँ पर भी अपने प्राय की परिभाषा को चरितार्थ किया गया है। रही बात राष्ट्रीय लोकदल की तरफ से, संयुक्त गठबंधन की तरफ से, तो निश्चित तौर पर जयंत चौधरी जी ने कहा है और वो जो कहते हैं वो करने का भी काम करते हैं।
संयुक्त गठबंधन आपने कहा, गठबंधन को लेकर बात करूँ तो अभी बिजली, जो बिजली विभाग है, विद्युत विभाग है, वैसे ही इतना घाटे में चल रहा है, तो फ्री कैसे कर पाएंगे यूपी में? क्या दिल्ली की कोई रणनीति ऐसी कुछ अपना रहे हैं या फिर वोटरों को लुभाने का काम कर रहे हैं, किसानों को लुभाने का काम कर रहे हैं?
देखिए, हमारी जो पार्टी है वो लुभाने का काम नहीं करती है, उनको पता है किस तरीके से करना है और कब करना है और कैसे करना है। आप चुनाव 10 तारीख का रिजल्ट आने दीजिए, आपको जो है पूरे प्रदेश के अंदर जो हमने वादा किया उसको हम लोग पूरा करके दिखाएंगे।
वादा तो और भी सरकारें करती हैं, या ऐसी क्या बात है कि गठबंधन को ही वोट दे, क्या रीजन है?
देखिए, वादे करने में जहाँ तक मामला है वो बीजेपी से बड़ा वादा आज तक कोई पार्टी नहीं कर पाई, चाहे वो सेंटर में हो चाहे वो स्टेट में हो। हम लोगों ने उतने वादे किए जितने हम लोग पूरे कर सकते हैं। हमें पता है कि उत्तर प्रदेश के अंदर कितने संसाधन हैं, सरकार कितने संसाधनों से पब्लिक को, वोटरों को, जनता को लाभ पहुंचा सकती है। तो हमने उन्हीं सभी चीज़ों का कैलकुलेशन करने के बाद में अपनी घोषणा पत्र में सब चीज़ें कही हैं।
7वें चरण की तैयारी है अब, उसको किस प्रकार देखते हैं?
देखिए, सरकार हमारी बन चुकी है संयुक्त गठबंधन की। अब जो जो सीटें हैं वो प्लस में आ रही हैं।
कितनी सीटें?
जो भी आ रही हैं प्लस में आ रही हैं।
कितनी सीटें चाह रहे हैं यूपी में, अब इतनी सीटें आने वाली हैं?
देखिए, 403 सीटें हैं, हमारा जो है अपना मानना 370 के आसपास हम लोग सीटें जीतेंगे।
चलिए, धन्यवाद। खैर, ये थे हमारे साथ प्रबुद्ध कुमार जी, RLD के वरिष्ठ नेता भी थे। साफ तौर पर इन्होंने बताया कि 300 प्लस सीटें लाकर और गठबंधन की सरकार यूपी में बनने जा रही है। जनतंत्र टीवी के लिए गाजियाबाद से Sunil Gautam.